भारत 2030 तक अपनी 50% एनर्जी रिकवार में रिन्यूबल एनर्जी से पूरी करेगा जंगल और पहाडों में पनत्ते प्राक्रतिक और सांस्कृतिक सौंदर्य की अपनी पहचान है उर्जा के एक शेतर में भारत को आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में भारत सरकार ने अनुनाचल के पश्चिमी कामेंग जिले में 600 मेगावाट के हाइड्रो इलेक्टिक प्रोजेक्ट का निर्मान किया है प्रोजेक्ट के अंतरगत विछोन नदी पर 70 मीटर उंचे हाई कॉंक्रीट ग्राविटी डैम और टेंगा नदी पर 24.5 मीटर उंचे डैम का निर्मान किया गया इस प्रोजेक्ट का करार 1999 में साइन जरूर हुआ था लेकिन ये आगे बढ़ा 2014 में वर्तमान के इंद्र सरकार के आने के बाद प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रितों में इसे खास महत हो दिया गया और 2016 में श्री पेमा खांडू जी ने मुख्यमंतरी के रूप में शासन संभालने के बाद मोदी जी के सपनों को साकार करने में कोई कसर नहीं छोड़ी इस प्रोजेक्ट ने पूर्वोत्तर भारत की बिजली विवस्था के परिद्रिश्य को बदलने की दिशा में एहम भूमिका निभाते हुए अभी तक 6200 मिलियन यूनिट बिजली का उत्पादन कर लिया है प्रदेश को 12 प्रतिशत बिजली की आपूर्ति के अलावा यह स्टेशन आज असव, मेघाले, नागालैंड और देश के अन्य हिस्सों जैसे हर्याना, उत्तर प्रदेश और दिल्ली को बिजली पहुँचाने के लिए पूरी तरह से तैयार है इस प्रोजेक्ट के कारण प्रतिवर्ष कारबन कटोती की अनुमानित मात्रा 2.8 मिलियन टन है परियोजना को कोविट पीरियेड की तमाम चुनोतियों के बावजूद, सांस्कृतिक वप्राकृतिक विरासत को संग्रक्षित करते हुए पूरा करना भारत सरकार वर राज्य सरकार के सतत्विकास के संकल्प का एक उधारन है और आज 19 नवंबर 2022 को इस प्रोजेक्ट को राष्ट को समर्पित किया गया मानुनिय प्रधान मुंत्री श्री नरेंदर मूती जी के करकमलों द्वारा